Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से हमारे ऑप्शन ट्रेडिंग लर्निंग के एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी स्ट्रेटजी बताने वाला हूं जिससे आप लोग पहले ही पता लगा लोगे कि मार्केट में जो अगली कैंडल बनने वाली है वो रेड बनेगी या फिर ग्रीन बनेगी। और अगर आपको पहले ही पता चल गया कि मार्केट में जो अगली कैंडल बनने वाली है वो अगर ग्रीन बनेगी तो वहाँ पर आप लोग कॉल ऑप्शन को बाई कर सकते हो और स्कैल्पिंग करके वहाँ पर अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। और यदि आपको पता चल गया कि अगली Candle Red बनेगी तो वहाँ पर आप लोग पुट ऑप्शन को बाई कर लोगे और वहाँ पर आप लोग पुट ऑप्शन को बाई करने के बाद स्कैल्पिंग करके अच्छा खासा अमाउंट कमा सकते हो। तो क्या है ये स्ट्रेटजी, कैसे काम करती है, मैं आपको केवल नहीं बताऊंगा बल्कि लाइव प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा कि कैसे ये स्ट्रेटजी काम करती है। तो स्क्रीन के ऊपर अभी हम चलेंगे और सब कुछ आपको डिटेल में बताएंगे। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों के लिए खुशखबरी है, और खुशखबरी ये है कि अगर आप लोग बिल्कुल फ्री में ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं तो मैं आप लोगों को बिल्कुल फ्री में ट्रेडिंग सिखा रहा हूं। और पार्ट वाइज पार्ट करके वीडियो आ रहा है जिसका पार्ट 50 तक का वीडियो आ गया है और ये पार्ट इक्यावन वाला वीडियो है। तो अगर इसके पिछले वाला यानी कि पार्ट एक से लेकर पार्ट 50 तक का वीडियो आप लोग नहीं देखे हो ना भाई, तो आप लोग पार्ट एक से लेकर पार्ट 50 तक का वीडियो देख लीजिए, प्लेलिस्ट में है। अगर आप पार्ट एक से लेकर पार्ट 50 तक का वीडियो देख लेते हो तो आपको ऑप्शन ट्रेडिंग में बहुत कुछ आ जाएगा। ये मेरी गारंटी है कि आपको बहुत कुछ ट्रेडिंग में आ जाएगा। तो अगर भाई अभी तक आप लोग नहीं देखो हो तो पार्ट 50 तक का वीडियो देख लीजिए, इसके बाद इस वीडियो को देखना। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कौन सी स्ट्रेटजी है जिसकी मदद से हम पहले ही पता लगा लेंगे कि अगली Candle Green बनेगी या फिर रेड बनेगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको आ जाना है अपने मोबाइल के स्क्रीन पर, और मोबाइल के स्क्रीन पर आने के बाद आपको गूगल को ओपन करना होगा, ठीक है। अब यहाँ पर गूगल है तो मैं गूगल को ओपन कर लेता हूँ। अभी मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पर मैंने गूगल को ओपन किया है तो क्यों किया है। देखो यहाँ पर मैं आपको जिस स्ट्रेटजी के बारे में बताने वाला हूँ ना, ये किसी भी ट्रेडिंग के ऐप में आपको नहीं मिलेगा सिवाय ट्रेडिंग व्यू के। ये Angel One ऐप में भी उपलब्ध नहीं है ये इंडिकेटर। आज मैं आपको जिस स्ट्रेटजी के बारे में बताने वाला हूँ, इस स्ट्रेटजी का नाम है ब्रेकआउट इंडिकेटर, ठीक है। तो ये ब्रेकआउट प्रोबेबिलिटी इंडिकेटर है। इससे ही हम लोग पता लगाते हैं कि अगली जो मार्केट में कैंडल स्टिक बनेगी वो ग्रीन बनेगी या फिर रेड बनेगी। तो चलिए अभी हम बताते हैं कि इसका यूज कैसे करना है।
तो सबसे पहले गूगल पर आने के बाद सर्च बार में आपको लिखना है ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लिख देते हैं ट्रेडिंग व्यू, ठीक है। यहाँ पर ट्रेडिंग व्यू आ गया और यहाँ पर हम डॉट कॉम लिख देते हैं। तो आपको भी ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम को सर्च कर लेना है। ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम को सर्च करने के बाद आपको ना लॉगिन कर लेना है। तो नेटवर्क इशू जैसा रहेगा, जैसा नेटवर्क चलेगा तेज भाई तो तुरंत खुल जाएगा। तो देखो यहाँ पर ट्रेडिंग व्यू का जब आप सर्च करोगे ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम ना, तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको अपने जीमेल से लॉगिन करने के लिए सबसे पहले बोलेगा, तो आप लोग लॉगिन कर लेना। मैं ऑलरेडी यहाँ से पहले से ही लॉगिन करके रखा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मेरा लॉगिन है। अब दोस्तों यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे जब आप, तो यहाँ पर आपको ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा कि यहाँ पर लिखा है सर्च मार्केट here, ठीक है। यहाँ पर आपको उस मार्केट को सर्च करना है। जैसे आप निफ्टी में ट्रेड करते हो तो आपको निफ्टी को सर्च करना है, बैंक निफ्टी में ट्रेड करना है, बैंक निफ्टी का चार्ट देखना है तो बैंक निफ्टी सर्च करना है, या फिर फिन निफ्टी, यानी कि किसी भी आप यहाँ पर किसी का भी ए, मतलब चार्ट देख सकते हो, ठीक है। तो हमें सबसे पहले निफ्टी में करना है, तो यहाँ पर हम निफ्टी सर्च कर देंगे तो निफ्टी आ जाएगा। बाकी यहाँ पर निफ्टी बैंक निफ्टी है, तो मैं आपको सबसे पहले सर्च करके ही दिखा देता हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ भाई निफ्टी, ठीक है। निफ्टी जैसे मैंने यहाँ पर लिखा तो यहाँ पर ऑटोमेटिक अभी आ जाएगा निफ्टी फिफ्टी। देखो यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी आ गया है। ये फ्यूचर का है तो हमें फ्यूचर का नहीं देखना है, हमें ऑप्शन का देखना है। तो ऊपर वाला ऑप्शन का है, ठीक है। तो हम इसी निफ्टी के ऊपर में क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको ऊपर वाला जो लिखा है लंच चार्ट, ठीक है, तो यहाँ पर लंच चार्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों देखो जब आप यहाँ पर लंच चार्ट के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। इसके बाद में यहाँ पर जो चार्ट होगा वो ऑटोमेटिक यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो देखो यहाँ पर अभी ये खुलकर आ गया है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इस कट को, यहाँ से कट का निशान है तो यहाँ पर कट पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम थोड़ा इसको रोटेट करेंगे अब, ठीक है। यहाँ से हम बाकी इसको रोटेट कर लेते हैं। रोटेट मोड यहाँ पर हम भाई ऑन कर देते हैं, ठीक है। रोटेट करने के बाद अब रोटेट क्यों कर रहे हैं वो भी आपको मैं अभी बताऊंगा। तो देखो यहाँ पर रोटेट कर, करेंगे जब आप ना, तो वो आपके सामने ये वाला इंडिकेटर आ जाएगा। यहाँ पर एफएक्स का ऑप्शन आ गया है, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हो यहाँ पर अभी चार्ट ओपन है, ठीक है, चार्ट ओपन है। इसके बाद में एफएक्स पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सर्च बार आ जाएगा। तो जो इंडिकेटर है, जो स्ट्रेटजी है, उसको यहाँ पर सर्च करना है। और इस इंडिकेटर का नाम है भाई ब्रेकआउट प्रोबेबिलिटी इंडिकेटर। तो यहाँ पर आपको सर्च करके बता रहा हूँ, जिस स्पेलिंग को मैं यहाँ पर सर्च कर रहा हूँ उसी को आपको भी सर्च करना है। तो यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ B B R E A K, ठीक है, सी के नहीं लिखना है, बी आर ई के लिखना है। फिर इसके बाद ओ यू टी, ठीक है, ब्रेकआउट लिखकर यहाँ पर प्रोबेबिलिटी लिखना है, R O B A, ठीक है। अब जैसे ही ब्रेकआउट प्रोबा तक लिखेंगे आप ना तो यहाँ पर खुद आ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो अभी यहाँ पर लिख कर आ गया है ब्रेकआउट प्रोबेबिलिटी एक्सपो, ठीक है। तो यही इंडिकेटर है जो हम लोगों को बताता है कि मार्केट में अगली Candle Green बनेगी या फिर रेड बनेगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसी के ऊपर में यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। अब क्लिक कर दिए हैं एक बार, यानी कि एक बार पहले ही क्लिक किया था, एक बार इस पर क्लिक कर दिया तो दो बार हो गया। इसके बाद क्लिक करने के बाद आपको अब कुछ नहीं करना, यहाँ जो कट का निशान है इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर जो ये सब आइकन दिखाई दे रहा है इसको हाइड करते हैं ताकि चार्ट जो है वो थोड़ा आपको और बड़ा दिखाए, तो मैं आपको अच्छे से समझा पाऊंगा। तो इसके लिए यहाँ पर थ्री डॉट है, थ्री डॉट पर आपको भी क्लिक कर लेना है चार्ट को बड़ा करके देखने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर थ्री डॉट पर मैं क्लिक कर दिया। इसके बाद यहाँ पर फुल स्क्रीन लिखकर आ गया है, तो यहाँ पर मैं ना मैं फुल स्क्रीन पर क्लिक कर दिया। अब यहाँ से चार्ट को मैं इधर कर लेता हूँ और थोड़ा कैंडल स्टिक को यहाँ से जूम कर लेता हूँ, ठीक है। अब जो ये कैंडल स्टिक है थोड़ा बड़ा बड़ा दिखाई दे रहा है, अगर नहीं बड़ा दिखाई दे रहा तो ऐसे कर लेना है। अब तो अच्छे से दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ देखिए, यहाँ पर ये जो नंबर्स आपको लिखा लिखा दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये जो नंबर्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं इनका मतलब क्या है अभी ध्यान से समझिएगा, यही सबसे इम्पोर्टेंट है। अब अगर इसको आपको नहीं देखने आएगा ना तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पर देखो लिखा है विन रेट लॉस रेट, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर लिखा है प्रॉफिटेबिलिटी, ठीक है। तो यही चीज़ से हम लोग डिसाइड करेंगे कि यहाँ पर अगली कैंडल कैसा बनता है। तो यहाँ पर ये जो चार्ट है ये कह रहा है कि विन रेट में देख सकते हो पाँच हज़ार चार सौ सैंतालीस लिखा हुआ है अंक, लॉस रेट में देख सकते हो पच्चीस सौ अड़तालीस लिखा हुआ है। यानी कि जो लॉस होने का यहाँ पर चांस है वो पच्चीस सौ अड़तालीस परसेंट है, लेकिन जो विन होने का चांस है वो चौवन सौ सैंतालीस है। यानी कि लॉस के दुगना में हमारा प्रॉफिट हो सकता है। यानी कि यहाँ पर लॉस का जो प्रोबेबिलिटी है वो कम है और प्रॉफिट का जो प्रोबेबिलिटी है, विन का जो प्रोबेबिलिटी है वो ज़्यादा है। तो यहाँ पर आप, यहाँ पर ये जो कैंडल स्टिक है इसके क्लोज होते ही ना यहाँ पर आपको कॉल ऑप्शन बाई कर लेना है, ठीक है। अब मैं भाई आपको नहीं कह रहा हूँ कि आप लोग कॉल ऑप्शन को बाई कर कीजिए, लेकिन यहाँ पर ये जो आपको दिखा रहा है ना कि इसके हिसाब से यहाँ पर अगर मैं कॉल ऑप्शन को बाई करूँगा तो यहाँ पर मेरा प्रॉफिट होने का जो चांस है वो अड़सठ परसेंट है कि यहाँ पर मेरा प्रॉफिट होगा अगर मैं कॉल ऑप्शन को बाई करूँगा तो।
और अगर यहाँ पर मैं पुट ऑप्शन को बाई कर लेता हूँ ना भाई, तो मेरा यहाँ पर लॉस होने का चांस बहुत ज़्यादा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर बता रहा है कि यहाँ पर जो विन होने का चांस है, विन होने का जो चांस ग्रीन है, यानी कि ग्रीन कैंडल है, ग्रीन कैंडल बनने की जो चांसेस है वो यहाँ पर ज़्यादा है, और जो लॉस होने का चांस है यानी कि रेड कैंडल बनने का चांस है वो कम है। इसलिए यहाँ पर ग्रीन कैंडल स्टिक को, ग्रीन कैंडल स्टिक जब भी यहाँ पर मार्केट में ग्रीन कैंडल स्टिक बनने वाली है, ठीक है, यानी कि यहाँ पर मैं कॉल साइड को बाई करूँगा तो मेरा प्रॉफिट होने का जो चांस है वो अड़सठ परसेंट है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर कैंडल स्टिक का जो यहाँ पर ये कैंडल स्टिक का टाइम फ्रेम होता है ये भी बहुत मायने रखता है। तो यहाँ पर देख सकते हो मैं एक दिन पर इसको देख रहा हूँ, ठीक है, लेकिन अगर आप इसको वन डे पर नहीं देख कर ना, आपको पाँच मिनट पर देखना है। अगर आप पाँच मिनट पर देखोगे भाई तो आपको अच्छे से ये काम करेगी। अब ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखो यहाँ पर आपको एक एक कैंडल की बता रही है कि यहाँ पर कौन सी Candle Green बनेगी, कौन सी Candle Red बनेगी। बाकी अभी मार्केट ओपन लाइव नहीं है, क्योंकि मार्केट में आज भाई देखो संडे है, तो संडे के दिन मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि मार्केट जब क्लोज रहता है तो आपको समझाने में अच्छा रहता है। अगर यहाँ पर ओपन होती तो आपको मैं समझा नहीं पाता, समझाता बट आप समझ नहीं पाते। तो पहले इसीलिए मैं यहाँ पर क्लोज मार्केट में आपको बता रहा हूँ जी। अब अगले दिन मार्केट ओपन होगा ना तो यहाँ पर मैं आपको लाइव मार्केट में इस चीज़ को बताऊंगा, तो आप और भी अच्छे से यहाँ पर समझ पाएंगे, ठीक है। इसीलिए मैं पहले क्लोज मार्केट में बता रहा हूँ ताकि आप इसको समझ लीजिए, इसके बाद जब लाइव मार्केट में बताऊंगा तो आपको समझने में आसानी होगी। तो कैंडल स्टिक को कितने टाइम फ्रेम पर देखना है, फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देखना है। यहाँ से आप चेंज कर सकते हो टाइम फ्रेम को, ठीक है। वन डे का चार्ट आपको देखना है, फाइव मिनट का कैंडल स्टिक देखना है। अगर आप स्कैल्पिंग कर रहे हो, बहुत कम टाइम में बाई कर रहे हो, बहुत कम टाइम में सेल कर रहे हो, तो आप दो से तीन मिनट का कैंडल स्टिक भी देख सकते हो। तो ये तो रही निफ्टी का। निफ्टी में अभी बता रहे हैं कि यहाँ पर जो विन रेट है वो चौवन सौ सैंतालीस है, ठीक है, यानी कि यहाँ पर कॉल ऑप्शन बाई करने के लिए बोल रहा है। तो यहाँ पर अगर मैं कॉल ऑप्शन को बाई करूँगा तो यहाँ पर मेरा प्रॉफिट होने का चांस अड़सठ परसेंट है, ठीक है। अब दोस्तों ये देखो हंड्रेड परसेंट नहीं बता रहा है, अड़सठ परसेंट बता रहा है कि ग्रीन बनेगा। तो यहाँ पर लॉस होने का चांसेस भी है कुछ, ठीक है। लॉस होने का जो चांसेस है वो बत्तीस परसेंट है। अब ऐसा क्यों है, क्योंकि यहाँ पर अड़सठ परसेंट ही बता रहा है कि यहाँ पर प्रॉफिट हो सकता है, तो बत्तीस परसेंट लॉस होने का चांस है, यानी कि प्रॉफिट होने का जो चांस है वो तो ज़्यादा है। तो यहाँ पर थोड़ा सा रिस्क जरूर है, लेकिन अगर आप इस स्ट्रेटजी को फॉलो करोगे भाई तो यहाँ पर प्रॉफिट भी हो सकता है, ठीक है। अब दोस्तों मान लीजिए कि अगर आपको बैंक निफ्टी का देखना है, ये तो निफ्टी फिफ्टी का है, ठीक है।
अगर आपको बैंक निफ्टी में देखना है, आप बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हो तो यहाँ पर जो निफ्टी दिखाई दे रहा है ना, यहाँ पर पहले क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करोगे तो बहुत सारे यहाँ पर इंडेक्स सर्च करने के लिए आएगा। यहाँ पर बहुत सारा अभी है भी, ठीक है, यहाँ पर सर्च कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर मैं सर्च करके अभी दिखा रहा हूँ बैंक निफ्टी को। यहाँ पर सर्च बार में आपको लिखना है B A N K N I F T Y, ठीक है। अब बैंक निफ्टी सर्च करोगे तो यहाँ पर ऊपर में बैंक निफ्टी आ जाएगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर अब बैंक निफ्टी का चार्ट आ गया है। आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर लिखा है निफ्टी बैंक, ठीक है। तो ये जो चार्ट अभी आपको दिखाई दे रहा है ये बैंक निफ्टी का है, इसको मैं जूम किया हूँ, ठीक है। तो देख सकते हो यहाँ पर ये बैंक निफ्टी का चार्ट है। अब इसको मैं जूम कर लेता हूँ ताकि आपको कैंडल स्टिक बड़े बड़े दिखें और आपको अच्छे से समझ में आए। तो अब देखिए बैंक निफ्टी में कैंडल स्टिक क्या बोल रहा है कि ये स्ट्रेटजी जो है, ये इंडिकेटर जो है यहाँ पर ब्रेकआउट प्रोबेबिलिटी जो है वो बोल रहा है कि यहाँ पर जो प्रॉफिट होने का चांस है वो पैंसठ परसेंट है, पैंसठ दशमलव छः नौ परसेंट है, यानी कि यहाँ पर भी कॉल ऑप्शन को बाई करने के लिए ये बोल रहा है। अब विन रेट में देख सकते हो यहाँ पर अड़तीस सौ तिरालीस है और लॉस में देख सकते हो दो हज़ार सात है। तो यहाँ पर भी ये बोल रहा है ये चार्ट पर कि यहाँ पर अभी ग्रीन कैंडल बनेगी। तो मुझे पहले से ही पता चल गया कि यहाँ पर ग्रीन कैंडल बनने वाली है। अगर यहाँ पर मैं अब बाई कर लूँगा कॉल ऑप्शन को तो यहाँ पर मार्केट ऊपर जाएगी तो मुझे प्रॉफिट होगा और मैं यहाँ पर स्कैल्पिंग करके निकल जाऊंगा। तो बैंक निफ्टी में भी आपको पाँच मिनट का टाइम फ्रेम पर कैंडल स्टिक को देखना है। अब मान लीजिए कि आप निफ्टी में ट्रेड करते हो तो निफ्टी का देख लेंगे, बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हैं तो बैंक निफ्टी का देख लेंगे। मान लीजिए अगर आप फिन निफ्टी में ट्रेड करते हैं तो आपको क्या करना है, तो अब आपको बैंक निफ्टी वाले पर फिर से ऐसे क्लिक कर देना है। यहाँ पर फिर से सर्च बार आ जाएगा, तो यहाँ पर आपको लिखना है फिन निफ्टी, एफ I N, ठीक है, N I F T Y, Fin Nifty search कर देना। फिन निफ्टी सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको ऐसे क्लिक कर देना है। अब देखो यहाँ पर फिन निफ्टी आ गया है। ये फिन निफ्टी का आप चार्ट है, इसको भी मैं जूम किया हूँ, ठीक है। यहाँ पर छोटा करूँगा तो यहाँ पर दिखाई देगा। तो ये फिन निफ्टी का चार्ट है। अब फिन निफ्टी में क्या कर रहा है मार्केट की, अगला कैंडल कैसा बनेगा, तो यहाँ पर देख सकते हो प्रॉफिटेबिलिटी जो है यहाँ पर, ठीक है, तो ये अड़सठ परसेंट यहाँ पर बता रहा है कि अड़सठ दशमलव आठ सात परसेंट चांस है कि यहाँ पर अगली Candle Green बनेगी। तो यहाँ पर विन रेट देख सकते हो चार सौ सोलह है, लॉस रेट एक सौ अट्ठासी है। तो यहाँ पर ज़्यादा चांस है कि अगली जो कैंडल स्टिक है बनेगी जो वो ग्रीन बनेगी। तो यहाँ पर मैं कॉल साइड को अगर बाई कर लूँगा तो मेरा अच्छा खासा यहाँ पर प्रॉफिट होगा। बाकी दोस्तों अगले दिन मैं आपको लाइव मार्केट में लाइव ट्रेड करके आपको दिखाने वाला हूँ। तो देखो ये भाई मेरी एनालिसिस है, मैं इस हिसाब से ट्रेड करता हूँ और स्कैल्पिंग जब भी मैं करता हूँ तो इसी के हिसाब से करता हूँ, इसी को देखकर करता हूँ ट्रेडिंग व्यू में, तो यहाँ पर मेरा प्रॉफिट हो जाता है।
अब लॉस होता है लेकिन थोड़ा सा होता है तभी मैं एग्जिट कर जाता हूँ। बाकी जब चांसेस ज़्यादा रहते हैं, जैसे अड़सठ परसेंट है तो अच्छा खासा चांस है, यहाँ पर कभी-कभी अट्ठासी परसेंट रहता है चांस, तो वहाँ पर भी अच्छा खासा मौका मिल जाता है, तो वहाँ पर मैं बाई करता हूँ तो डेफिनेटली भाई वहाँ पर मेरा प्रॉफिट होता है। बाकी देखो भाई यहाँ पर लॉस भी होता है, जब यहाँ पर हंड्रेड परसेंट तो कंफर्मेशन नहीं है कि यहाँ पर आपका प्रॉफिट ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ट्रेडिंग है, ट्रेडिंग में कुछ भी हंड्रेड परसेंट नहीं होता है, ठीक है। जो भी आपको कहेगा कि हंड्रेड परसेंट सही एक्यूरेसी है ये स्ट्रेटजी, तो भाई वो गलत आपको बताता है। यहाँ पर कोई भी ट्रेडिंग में कोई भी आपको स्ट्रेटजी बताएगा अगर हंड्रेड परसेंट बोलना, समझ लीजिए कि वो फेक है, फ्रॉड है। तो यहाँ पर अगर आप इस स्ट्रेटजी को यूज करते हो, इसके हिसाब से ट्रेडिंग करोगे तो भाई ट्रेडिंग में अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है। अब देखो ये मेरी एनालिसिस थी, मैं इस हिसाब से ट्रेड करता हूँ। तो ऐसा नहीं कि आपको पंकज भाई बोल दिया तो आपको भी सीधे कूद जाना है, ऐसा दिखा दिया तो कूद जाना है। तो देखो यहाँ पर कैंडल स्टिक भी मैटर रखती है कि अगली कैंडल स्टिक क्या बनी है, हैमर बनी है, डोजी बनी है, स्पिनिंग टॉप बनी है, या फिर कोई बेरिश कैंडल स्टिक बनी है या फिर बुलिश कैंडल स्टिक बनी है, तो वो चीज़ भी यहाँ पर काम करती है।
तो आई होप दोस्तों आप लोगों को सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर दोस्तों अभी भी आपको कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, कोई आपकी क्वेश्चन है, तो यार भाई कमेंट बॉक्स आप लोग के लिए ही बनाए, जल्दी से कमेंट कर दीजिए, मैं आपके हर एक कमेंट का रिप्लाई जरूर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।